इस वीडियो लेसन में हम डिस्कस करेंगे Atomic Mass यूनिट, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में AMU लिखते हैं। इसको यू से भी डिनोट किया जाता है। यू को हम कहते हैं यूनिफाइड Atomic Mass, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो इस कॉन्सेप्ट के बारे में अच्छे से इस वीडियो लेसन में हम डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो लेसन में हमने Atomic Mass डिस्कस किया था। Atomic Mass को हम रिलेटिवली कैसे डिफाइन करते हैं, by comparing it with a standard that is 1 carbon 12 isotope atom. हमने किया क्या था कि कार्बन 12 आइसोटोप का जो एक एटम होता है इसको इस तरीके से हमने 12 पार्ट में डिवाइड कर दिए थे, और इसमें से जो एक पार्ट होता है, अगर इस एक पार्ट को मैं यहाँ पर निकाल के लाऊं इस तरीके से, ठीक, ये जो एक पार्ट होता है ये कार्बन 12 आइसोटोप की एक एटम का वन बाई ट्वेल्व पार्ट होता है, वन बाई ट्वेल्व पार्ट। और इसी वन बाई ट्वेल्व पार्ट की मास को हम क्या कहते हैं बेटा, Atomic Mass यूनिट कहते हैं, दैट इज वन एम यू, ठीक है, वन एम यू और वन यूनिट Atomic Mass लिखते हैं। और यही हमारे पास क्या होता है बेटा, Atomic Mass को रिलेटिवली मेजर करने के लिए स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। Atomic Mass को रिलेटिवली मेजर करने के लिए क्या होता है हमारे पास, स्टैंडर्ड, ठीक। तो बहुत सारे एटम की मास को रिलेटिवली हम क्या करते हैं, फाइंड आउट करते हैं। इसीलिए तो हमने Atomic Mass को प्रीवियस वीडियो लेसन में डिफाइन किया था कि Atomic Mass का मतलब होता है कि एक एटम्स ऑफ एलिमेंट जो है कितनी टाइम्स हैवियर होता है one by twelve parts of carbon twelve isotope के कंपेरिजन में, जिसको हम कहेंगे बेटा और वन यूनिट या वन यूनिट के कंपेरिजन में कितनी टाइम्स हैवियर है। फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे, ठीक है, सोडियम को लें तो सोडियम का Atomic Mass जो है, रिलेटिव Atomic Mass, वो होता है बेटा 23 यूनिट, ठीक है, वो होता है 23 यूनिट एटॉमिक स्केल पर। और इस 23 यूनिट का मतलब क्या होता है कि एक सोडियम एटम जो है 23 टाइम्स, 23 टाइम्स हैवियर होता है, ठीक है, heavier than one by twelve part of carbon 12 isotope, जिसको हम क्या मानते हैं, 1 यूनिट मास मानते हैं, ठीक है। तो 23 टाइम्स हैवियर है 1 यूनिट के कंपैरिजन में। इस तरीके से अगर मैं ऑक्सीजन ले लूँ, ऑक्सीजन का 16 यूनिट होता है, तो इट मीन्स ऑक्सीजन जो है 16 टाइम्स क्या होता है, हैवियर होता है, 16 टाइम्स हैवियर, ठीक, 16 टाइम्स हैवियर किसके कंपैरिजन में, देन 1 यूनिट, ठीक है, 1 यूनिट मास। तो इस तरीके से हम रिलेटिव Atomic Mass को क्या करते हैं बेटा, डिफाइन करते हैं।
इसीलिए ऊपर डिफिनेशन भी लिखा है Atomic Mass यूनिट का, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर Atomic Mass यूनिट का जो डिफिनेशन देखें तो ये मास होता है किसका, वन बाई, ठीक है, mass of one by twelfth part of carbon twelve isotope की, जिसको हम एब्रीवेट करते हैं एम यू से, ठीक है। नाउ यहाँ पर, ठीक, ये हो गया एटॉमिक स्केल पे एक एटम की मास को कैसे मेजरमेंट करते हैं। लेकिन डेली लाइफ में जो एक्चुअल Atomic Mass होता है, ठीक है, actual atomic mass that is mass of one atom, ठीक, actual atomic mass that is mass of one atom in grams, ठीक है। तो हम इसको एक्सप्रेस करते हैं किसमें, डेली लाइफ में ग्राम में एक्सप्रेस करते हैं। तो हमारे पास एटॉमिक स्केल पे जो यूनिट है वो क्या है, यूनिफाइड Atomic Mass यू और Atomic Mass यूनिट है। तो किसी भी एटम की मास को यू से ग्राम में कैसे एक्सप्रेस करते हैं, उसके लिए हमें क्या चाहिए, रिलेशन चाहिए। फॉर एग्जांपल हमारे पास ऑक्स-, एक ऑक्सीजन एटम का एटॉमिक स्केल पे 16 यूनिट होता है, तो इस 16, ये 16 यूनिट जो है ग्राम में कितना होता है इसको जानना है, ठीक है। इसको हमें क्या करना है, एक्सप्रेस करना है। तो इसको एक्सप्रेस करने के लिए हमें क्या चाहिए बेटा, वी नीड अ रिलेशन। तो वो रिलेशन क्या होता है इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक। तो हमेशा याद रखना है एक चीज़ कि जो 1 यूनिट Atomic Mass होता है, 1 यूनिट Atomic Mass ये बराबर होता है बेटा 1 डिवाइडेड बाय एन ए ग्राम्स के, ठीक। ये हमारे पास क्या है, रिलेशन है, और इस रिलेशन को बिल्कुल यानी कि भूलना नहीं है, ठीक। दिस इज़ द रिलेशन, ठीक है, इस रिलेशन को भूलना नहीं है। और इसी रिलेशन को यूज़ करके एक्चुअल Atomic Mass जो है एक एटम का मास ग्राम में हम क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। नाउ सबसे पहले तो ये जानेंगे कि ये 1 यूनिट जो है 1 डिवाइडेड बाय एन ए ग्राम के बराबर कैसे आया, इसको थोड़ा हम जानेंगे, ठीक। तो फॉर एग्जांपल हमें पता है, ठीक है, हमें एक चीज़ पता होता है कि जो हमारे पास एक एटम होता है कार्बन 12 आइसोटोप की, ठीक, एक एटम कार्बन 12 आइसोटोप की, तो उसका मास होता है ग्राम में, ठीक है, mass of, mass of one atom जो है, वन एटम ग्राम में अगर आप फाइंड आउट करें तो ये बराबर होता है 12 डिवाइडेड बाय एन ए ग्राम के बराबर होता है। नाउ यहाँ पर ये एन ए क्या है, this N A is called Avogadro number, ठीक है, इसको हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक। अवोगेड्रो नंबर का मतलब होता है एक मोल में जितने भी एंटिटीज होता है, ठीक है, एवोगेड्रो नंबर। और ये नंबर जो है बराबर होता है, this number is equal to six point zero two two into ten to the power twenty three, ठीक है। इस नंबर को हम कहेंगे एवोगेड्रो नंबर, ये कांस्टेंट होता है।
तो मास ऑफ वन एटम जो है कार्बन ट्वेल्व आइसोटोप का, वो बराबर होता है बेटा यहाँ पर twelve divided by N A gram के। और हमें पता है mass of one atom that is atomic mass, ठीक है, mass of one atom that is atomic mass on atomic scales पर ट्वेल्व यूनिट होता है कार्बन ट्वेल्व आइसोटोप का। तो ये भी एक एटम का मास है, ये भी एक एटम का मास है, दोनों को अगर आप इक्वेट करें ये दोनों बराबर हो जाएगा, that is twelve U is equal to twelve divided by N A grams. बहुत सिंपल है, ठीक है, ट्वेल्व डिवाइडेड बाई क्या आएँगे, एन ए ग्राम। तो यहाँ पर इस रिलेशन को यूज़ करके हम निकाल सकते हैं वन यूनिट कितने ग्राम के बराबर हो जाएगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, बोथ साइड जो है डिवाइड करने हैं आपको ट्वेल्व से। तो अगर मैं यहाँ पर ट्वेल्व से डिवाइड कर दूँ और यहाँ पर भी अगर इन को, ठीक है, राइट साइड को ट्वेल्व से डिवाइड कर दूँ तो ट्वेल्व ट्वेल्व क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। यहाँ पर भी ट्वेल्व और ट्वेल्व क्या हो जाएँगे, कैंसिल आउट। तो बचा क्या यहाँ पर, that is one unit. ये बराबर हो जाएगा, यहाँ पर बचा एन ए, ठीक है, और यहाँ पर भी क्या बचा, ऊपर न्यूमरेटर पे बचा वन, तो ये आएँगे one divided by N A gram. तो इस तरीके से हम क्या करते हैं बेटा, रिलेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने ये रिलेशन जो है फाइंड आउट किया था और यही रिलेशन यहाँ पर मैंने लिख दिया जो कि हम यूज़ करेंगे आगे एक्चुअल Atomic Mass को फाइंड आउट करने के लिए। एक्चुअल Atomic Mass में कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। एक्चुअल Atomic Mass का मतलब होता है mass of one atom in gram, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हम सॉल्व करेंगे इससे रिगार्डिंग, ठीक है, इससे रिलेटेड हम कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। पहला एग्जाम्पल हम लेंगे यहाँ पर ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का एक एटम की जो Atomic Mass होता है एटॉमिक स्केल पे, ठीक, हम सबको पता है ये होता है सिक्सटीन यूनिट होता है। लेकिन एक एटम का ग्राम में कितना होता है जिसको हम एक्चुअल Atomic Mass कहेंगे, ठीक है, एक्चुअल Atomic Mass वो हमें फाइंड आउट करने हैं, एक्चुअल Atomic Mass, ठीक, ये हमें ग्राम्स में फाइंड आउट करने हैं, ठीक है, ये हम फाइंड आउट करेंगे। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास क्या है, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट मैंने रिलेशन दिया, ये रिलेशन भूलना नहीं है। तो हमको पता है वन यू जो है, one U equal to one divided by N A grams होता है। N A here Avogadro number, और वो नंबर यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, इस नंबर को याद रखना है। तो वन यू अगर one divided by N A gram के बराबर है तो सिक्सटीन यूनिट का मास जो है ग्राम में कितना हो जाएगा, आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस सिक्सटीन यूनिट को just one divided by N A से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो एक एटम का एक्चुअल Atomic Mass ग्राम में निकल आएगा। तो यहाँ पर एक्चुअल जो Atomic Mass है, एक्चुअल Atomic Mass ठीक, actual atomic mass it is equal to sixteen into क्या करेंगे, one divided by N A कर देंगे, ठीक है। ये हो गया ग्राम्स में, क्योंकि हमें बराबर पता था कि वन यूनिट जो है one divided by N A gram के बराबर होता है। तो इसको अगर आप फर्दर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा सिक्सटीन डिवाइडेड बाय, यहाँ पर एन ए के जगह जो है ये नंबर आप यूज़ कर सकते हैं, और ये नंबर है बेटा six point zero two two into ten to the power twenty three होता है, और यहाँ पर यूनिट क्या रखेंगे, ग्राम। फर्दर अगर आप इसको सॉल्व कर दें, ten to the power twenty three को ऊपर मल्टीप्लाई को ले लो तो ये हो जाएगा ten to the power minus twenty three grams हो जाएगा। इन टू यहाँ पर आएगा बेटा सिक्सटीन डिवाइडेड बाई क्या आएंगे, सिक्स आएंगे, ठीक है, सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू टू। इसको अगर आप सॉल्व करें तो ये जो सिक्सटीन डिवाइडेड बाई, ठीक है, सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू टू है, इसको मैं अप्रोक्सीमेटली सिक्स के बराबर मान सकता हूँ। तो बस इसको सॉल्व कर दो तो ये हो जाएगा बेटा टू से अगर इसको फ्रैक्शन करें टू थ्री से कितना हो जाएंगे सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएंगे बेटा टू एट ज़ा सिक्सटीन हो जाएंगे। तो अगर आप एट को डिवाइड कर दें थ्री से तो निकल आएगा थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये आएंगे टू पॉइंट सिक्स सिक्स। आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो मैं इसको यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो ये निकल आया two point six six into ten to the power minus twenty three grams. तो ये जो two point six six into ten to the power minus twenty three grams जो है, ये एक कार्बन एटम का एक्चुअल Atomic Mass है जो ग्राम में हमने फाइंड आउट किया। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो, ठीक है, यहाँ पर जो कार्बन का एक्चुअल Atomic Mass है ये निकल आया हमें, ठीक है, two point six six into ten to the power कितना आया, माइनस ट्वेंटी थ्री ग्राम्स आया, ठीक है, ten to the power minus twenty three grams. इसका मतलब सिक्सटीन यूनिट जो है बराबर होता है two point six six into ten to the power minus twenty three grams. तो इस तरीके से हर एक एटम की मास को आप ग्राम में क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं बाय यूजिंग this relation. तो चलिए और एक एग्जांपल देखते हैं हम, ठीक है, उम्मीद है इस एग्जांपल से अच्छे से समझ आएंगे। तो एग्जाम्पल नंबर टू में हम लेंगे बेटा मैग्नीशियम। हम सबको पता है मैग्नीशियम का एक एटम का मास जो है एटॉमिक स्केल पे, ठीक, Atomic Mass वो होता है ट्वेंटी फोर यूनिट। तो हमें क्या निकालना है, इसका एक्चुअल Atomic Mass निकालना है, ठीक है, एक्चुअल Atomic Mass होता क्या है, ठीक है, ये कितना आएंगे एक्चुअल Atomic Mass, इसी को हमें फाइंड आउट करना है। और मैंने रिलेशन आगे आपको बताया था। रिलेशन क्या यूज़ करना है, देखो यहाँ पर जो ये रिलेशन दिया है यही यूज़ करना है आपको। तो यहाँ पर मैं दोबारा से इसको एक बार लिख लेता हूँ। तो हमें पता है वन यूनिट जो है वो बराबर होता है वन डिवाइडेड बाय, ठीक है, एन ए ग्राम्स के।
आप आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं एक्चुअल Atomic Mass. तो यहाँ पर वन यूनिट अगर एन ए ग्राम के बराबर होता है तो ट्वेंटी फोर यूनिट कितने के बराबर हो जाएँगे? You have to multiply twenty four with this one divided by N A और यहाँ पर लिखना है ग्राम्स। इसको आगे सॉल्व कर दो तो ये हो जाएगा twenty four divided by Avogadro number लिख दो यहाँ पर six point zero two two into ten to the power कितना आएँगे बेटा ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर लिखेंगे हम ग्राम्स। ओके, नाउ यहाँ पर ten to the power twenty three ऊपर लेंगे तो ये हो जाएगा ten to the power minus twenty three grams multiplied by, आपको क्या करना है यहाँ पर सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू टू को से ट्वेंटी फोर को डिवाइड करने हैं, तो इसको मैं सिक्स के बराबर मान सकता हूँ अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप करेंगे इसको तो ये आएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, टू वन ज़ा टू, तो यहाँ पर आएँगे टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो it comes out to be four point zero into ten to the power minus twenty three grams. तो एक मैग्नीशियम एटम का मास ग्राम में निकल आया four point zero into ten to the power minus twenty three grams. तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं बेटा, एक एटम की मास जो है वो ग्राम में एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो लेसन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आगे आप बहुत सारे क्वेश्चन जो है इससे रिलेटेड आप सॉल्व कर सकते हैं। You को can also find the mass of, ठीक है, one atom of mass of this यानी कि बोरॉन जिसका मास एटॉमिक स्केल पे नाइन यू होता है। आप नाइट्रोजन का ग्राम में एक्सप्रेस कर सकते हैं, एटॉमिक स्केल पे फोर्टीन यू होता है, यहाँ पर यू लिख देता हूँ। इस तरीके से आप फ्लोरीन का लिख निकाल सकते हैं, फ्लोरीन का एटीन यूनिट मास होता है, ठीक है, एटसेट्रा। इनको आप रफ कॉपी पे प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो लेसन में इसी टॉपिक को मैं कंटिन्यू करूँगा, जिसमें हम डिस्कस करेंगे मॉलिक्यूलर मास और एक्चुअल मॉलिक्यूलर मास यूनिट जो एटॉमिक स्केल पे यूनिट से ग्राम में कैसे एक्सप्रेस करते हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेसन में। Thanks for watching my video lesson.